Hello and welcome everyone. आज हम डिस्कस करेंगे एग्रोनॉमी के नेक्स्ट लेक्चर के बारे में, जो कि है types of seeds and dormancy of seeds. सबसे पहले हम बात करते हैं types of seeds की। तो सीड्स को अलग-अलग बेसिस पर अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, पर हम एक मेजर कैटेगरी जिसको कि इंटरनेशनल क्रॉप इम्प्रूवमेंट एसोसिएशन के द्वारा दिया गया है उसके बारे में बात करेंगे। इंटरनेशनल क्रॉप इम्प्रूवमेंट एसोसिएशन के द्वारा सीड्स को चार क्लासेस में डिवाइड किया गया है। वो चार क्लासेस हैं breeder seed, foundation seed, registered seed and certified seed. सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रीडर सीड की। तो आपको इन सारे टाइप्स के सीड में सबसे पहली बात ध्यान में रखती है, रखनी है कि कौन से सीड की प्रोजेनी कौन है और कौन से सीड के पेरेंट कौन है, यानी कि जो पर्टिकुलर सीड है वो कौन से टाइप की कैटेगरी के सीड से ओरिजिनेट हुआ है और दूसरा उस पर्टिकुलर टाइप के सीड का टैग कलर कौन सा है, क्योंकि इन दो चीज़ों से ही मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछने की संभावना होती है types_of_seeds में से। सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रीडर सीड। ब्रीडर सीड जो है उसमें highest level of physical purity and genetic purity पाई जाती है, यानी कि सबसे ज़्यादा फिजिकल और जेनेटिक प्योरिटी जो है वो ब्रीडर सीड के अंदर होगी। ब्रीडर सीड को प्लांट ब्रीडर्स के द्वारा बनाया जाता है, जिसमें ऑल रिक्वायर्ड जेनेटिक कैरेक्टर्स जो हैं वो प्रेजेंट रहते हैं। इन सीड्स की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है और ये बहुत कॉस्टली होते हैं, बहुत महंगे होते हैं, क्योंकि ये बहुत कम क्वांटिटी में प्रोड्यूस किए जाते हैं। तो इसीलिए ब्रीडर सीड जो है वो सबसे ज़्यादा कॉस्टली होंगे। इसको डायरेक्ट ब्रीडर के द्वारा बनाया जाएगा और ब्रीडर सीड जो है उसके द्वारा उसकी हेल्प से फाउंडेशन सीड को बनाया जाएगा। यानी कि हम बोल, बोल सकते हैं कि फाउंडेशन सीड का जो ओरिजिन है वो ब्रीडर सीड से होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं फाउंडेशन सीड। फाउंडेशन सीड जो है वो ब्रीडर सीड से बनते हैं और सारे सर्टिफाइड सीड्स जो बनेंगे आगे के वो फाउंडेशन सीड से बनते हैं। देखिए, सबसे पहले ब्रीडर सीड से फाउंडेशन सीड बनेगा, फाउंडेशन सीड से रजिस्टर्ड सीड बनेगा और उससे सर्टिफाइड सीड बनता है। पर बेसिकली सर्टिफाइड सीड को हम फाउंडेशन सीड से भी बना सकते हैं, इसीलिए रजिस्टर्ड सीड की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। इसीलिए हम सर्टिफाइड सीड को बनाने के लिए फाउंडेशन सीड्स को ही बेसिकली यूज़ करते हैं। सर्टिफाइड सीड हमारे लिए आवश्यक क्यों है? क्योंकि फार्मर्स को जो लार्ज स्केल पर सीड प्रोवाइड किए जाते हैं वो सीड सर्टिफाइड सीड ही होते हैं, इसीलिए हमें उसके बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो सर्टिफाइड सीड जो है वो फार्मर्स को प्रोवाइड किए जाते हैं और वो फाउंडेशन सीड से डायरेक्टली बनाए जाते हैं। फाउंडेशन सीड जो है उसको मदर सीड के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि सर्टिफाइड सीड जो है उनका प्रोडक्शन फाउंडेशन सीड के थ्रू ही होता है, इसीलिए इसको मदर सीड के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा फाउंडेशन सीड का जो प्रोडक्शन है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एनएससी यानी कि नेशनल सीड कॉरपोरेशन के पास होती है। और फाउंडेशन सीड के सीड का जो टैग का कलर है वो वाइट कलर का टैग होता है। तो आपको ध्यान में रखना है कि फाउंडेशन सीड के टैग का कलर वाइट होता है। नेक्स्ट टाइप ऑफ सीड आता है रजिस्टर्ड सीड, जिसको कि फाउंडेशन सीड से बनाया जाता है और इसके जो टैग का कलर है वो पर्पल कलर होता है। आपको हर पर्टिकुलर सीड के टैग का कलर ध्यान में रखना है। तो रजिस्टर्ड सीड के टैग का कलर पर्पल कलर होता है, जबकि फाउंडेशन सीड के टैग का कलर वाइट कलर था। सर्टिफाइड सीड की बात करें तो सर्टिफाइड सीड जो है वो रजिस्टर्ड सीड से या फिर फाउंडेशन सीड से बनाए जा सकते हैं, बट बेसिकली इनको फाउंडेशन सीड से बनाया जा सकता है और इसी प्रोसेस को अडोप्ट किया जाता है। सर्टिफाइड सीड के जो टैग का कलर है वो ब्लू होता है और यही वो सीड्स हैं जो कि जनरली फार्मर्स को डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं कमर्शियल क्रॉप प्रोडक्शन के लिए। तो सर्टिफाइड सीड जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सीड की कैटेगरी है क्योंकि ये फार्मर्स को प्रोवाइड की जाती है और इसके टैग का कलर ब्लू होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे dormancy of seed क्या होती है। बेसिकली dormancy क्या है, एक ऐसी स्टेज है, एक ऐसी डेवलपमेंट की अरेस्टेड स्टेज है जिसमें कि सीड जो है वो जर्मिनेट नहीं कर पाता है। देखा जाए तो dormancy जो है वो हार्मफुल भी है एंड बेनिफिशियल भी है, क्योंकि अगर सीड्स में dormancy जैसी कोई चीज़ नहीं होती तो आफ्टर हार्वेस्टिंग जो सीड्स हैं वो जर्मिनेट होने लग जाते, लेकिन कुछ अनफेवरेबल कंडीशंस की वजह से या फिर कुछ अदर फैक्टर्स की वजह से सीड्स में dormancy आ जाती है, ऐसा रेस्टिंग पीरियड आ जाता है जिससे कि सीड्स जो हैं वो जर्मिनेट नहीं कर पाते और आफ्टर फेवरेबल कंडीशंस वो जर्मिनेट करने में कैपेबल होते हैं। तो dormancy is the arrested development and reversible rest period. Reversible क्यों बोला गया है कि ऐसा नहीं है कि एक बार सीड अगर dormancy स्टेज में चले गए हैं तो वो वापस रिकवर नहीं कर पाएंगे। उनको जब फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी या फिर उनका जब dormancy पीरियड टाइम कंप्लीट हो जाएगा तब वो वापस अपनी जर्मिनेटिव फेज में आ जाएंगे और वो सीड जर्मिनेट कर सकते हैं। तो ये रिवर्सिबल रेस्ट पीरियड है plant organ either of a seed और of any vegetative part. Dormancy जो है वो वैसे तो बहुत सारे टाइप की हो सकती है, जैसे physiological dormancy, physical dormancy, but basically dormancy के दो टाइप्स बताए गए हैं, that is primary dormancy and secondary dormancy. Primary dormancy क्या होती है? ऐसी dormancy जिसमें कि सीड तब भी dormancy शो करता है जब फेवरेबल कंडीशंस हों, यानी कि फेवरेबल कंडीशंस होने के बावजूद भी सीड dormancy शो करता है, उस टाइप की dormancy को बोलते हैं primary dormancy. ये बेसिकली होता है जब सीड का कोट जो है वो हार्ड हो, यानी कि सीड में जो जर्मिनेशन कैपेसिटी है वो तो है, लेकिन सीड कोट हार्ड होने की वजह से और कुछ अदर फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स की वजह से वो सीड जो है वो जर्मिनेट नहीं कर पा रहा, जबकि उसमें कैपेसिटी है, उसको सारी एनवायर-, जो एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं वो फेवरेबल मिल रही हैं, पर कुछ फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स या हार्ड सीड कोट की वजह से वो जर्मिनेट नहीं कर पा रहा। इस टाइप की हम dormancy को हम बोलते हैं primary dormancy. नेक्स्ट है secondary dormancy. Secondary dormancy basically ये नॉन डॉर्मेंट स्टेज है, क्योंकि इसमें एनवायरमेंटल कंडीशंस के कारण dormancy होती है, जैसे टेम्परेचर फेवरेबल नहीं है, मॉइस्चर या लाइट का एक्सपोजर सही ढंग से नहीं मिला है सीड को, तो इन सब कारणों की वजह से जो dormancy होती है उसे हम बोलते हैं secondary dormancy. इसके अलावा कुछ और भी डिफरेंट टाइप्स हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट मेजर दो हैं वो हैं primary dormancy and secondary dormancy. अब इन dormancy को ब्रेक करने के लिए हम कुछ आर्टिफिशियल मेथड्स को यूज़ करते हैं, कुछ आर्टिफिशियल ट्रीटमेंट्स को यूज़ करते हैं। उन आर्टिफिशियल ट्रीटमेंट्स को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट फिजिकल ट्रीटमेंट कर सकते हैं और सेकंड कुछ केमिकल्स का एप्लीकेशन कर सकते हैं। फिजिकल ट्रीटमेंट की बात करें तो हम सीड्स को हीट ट्रीटमेंट दे सकते हैं 40 से 45 डिग्री सेल्सियस पर, जिससे कि सीड्स की dormancy को तोड़ा जा सकता है। या फिर लो टेम्परेचर दिया जा सकता है कुछ पर्टिकुलर क्रॉप्स के सीड्स को 3 से 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर 12 से 24 घंटे के लिए, या फिर उसको भिगो के रखा जा सकता है 36 आवर्स पर। नेक्स्ट है अल्टरनेट हीटिंग एंड कूलिंग दी जा सकती है सेवरेबल टाइम पर, और अल्टरनेट ड्राइंग एंड वेटिंग किया जा सकता है सेवरेबल टाइम तक, जिससे भी dormancy जो है उसको ब्रेक किया जा सकता है। या फिर डीहस्किंग या रिमूवल ऑफ सीड कोट करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, ये आपको ध्यान में रखनी है कि स्कैरिफिकेशन क्या होता है। स्कैरिफिकेशन का मतलब होता है सीड कोट का रिमूवल या फिर उसको थोड़ा थोड़ा खुरेचना, ताकि जो हार्ड सीड कोट है उसको थोड़ा स्मूथ बनाया जा सके, ताकि सीड की जर्मिनेशन जो है वो ईजिली हो सके। तो स्कैरिफिकेशन किसकी प्रोसेस है? तो सीड की dormancy को ब्रेक करने की प्रोसेस है स्कैरिफिकेशन। इसके अलावा कुछ केमिकल्स को भी हम यूज़ कर सकते हैं। केमिकल्स को भी आगे फर्दर दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है, inorganic chemicals and organic chemicals. Inorganic chemicals में जैसे हम पोटेशियम नाइट्रेट को 1 से 3% यूज़ कर सकते हैं dormancy को ब्रेक करने के लिए, और ऑर्गेनिक केमिकल्स में भी हम आगे फर्दर डिवाइड कर सकते हैं हार्मोनल और नॉन हार्मोनल। नॉन हार्मोनल में जैसे थायोयूरिया, जिसको कि पोटैटो की dormancy को ब्रेक करने के लिए जनरली यूज़ किया जाता है, और हार्मोनल में आ जाएगा जिब्रेलिक एसिड। तो ये सारे कुछ केमिकल्स कंपाउंड्स हैं, कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं और कुछ फिजिकल मेथड्स हैं जिनके थ्रू हम dormancy को ब्रेक कर सकते हैं।